वीडियो में स्वागत है तो फाइनली या रेड्मी नोट 6 प्रो के लिए यहां पर पिक्सल एक्सपीरियन्स प्लस रोम रोल आउट हो गई है और यहां पर यह पूर्ट करी गई रोम आपको देखने को मल जाती है रेड्मी नोट 6 प्लस प्लस रोम के आपको कुछ फीचर्स इसके अंडर देखने को मल जाते हैं और यह लेटिस्ट अंडरोयट 10 वर्जिन पर आपको देखने को मलती है देख सकते हैं प्लस बिल्द अप देखने को मलता है ऑनवाफिशल विल्ड है देखने को मिल जाती है क्या खास है क्या नया है इस पिक्सल एक्पिरियंस प्लस रोम के अंदर तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं दिखाता हूं आपको इसके बारे में और अगर आपको अभी तक का चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रहे बट अगर कि नौर्मल आपको पिक्सल एक्सपिरियंस रोम में नहीं देखने को मलता था वो सभी चीज़ आपको यहाँ पे दिखाता हूँ उससे पहले यहाँ पे देख लेते हैं उससे पहले आपको यहाँ पर दिखाऊंगी प्लस फीचर्स क्या-क्या अलग अलग है यहाँ आपको कुछ चीज़ें हाँ पर दिखा देता हूँ जो कि Pixel Experience रोम में आपको देखने को मिलेगी सबसे पहले तो यार बग फ्री मोस्टली रोम रहती है आपको कुछ बग्स नहीं मिलेंगे और अज डेली ड्राइवर यूस करना चाहो आप तो इसली इसको आप यूस कर सकते हो इसके अंदर अगर आपको में कैमरा दिखा हूँ तो यहाँ पर आपको MIUI का कैमरा देखने को मल जाता है AI मोड के साथ यह कैमरा आता है आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग वगेरा भी इसके अंदर easily कर सकते हो, तो कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पे इसमें नहीं आती है उसी किलावा Play Store आपको pre-installed इसके अंदर देखने को मलता है और कोई भी आप application easily चला सकते हो बिना किसी problem के phone dialer Google वगेरा का आपको मिल जाता है अगर यहाँ पे हम चलें settings में तो सबसे पहले आपको settings में Wi-Fi brand सब चीज देखने को मिल जाएगी यहाँ पे आपको एक चीज दिखा दू कि मेरा यह Wi-Fi से connected है और उसके साथ साथ में hotspot भी अगर on कर दू तो दोनों चीज यहाँ पे on हो जाती है Wi-Fi और hotspot दोनों working में यहाँ पे रहता है लेकिन यार Pixel Experience Plus Room का फिलहाल एक bug है कि अगर आप यहाँ पे hotspot से किसी को connect करवाते हो तो उसके में not no connection लिखा हुआ आता है मतलब no data आपको लिखा हुआ आएगा connect तो हो जाएगा लेकिन work नहीं करेगा यह फिलहाल Pixel Experience Plus Room का जितने भी है सम्में bug है और यह फिलहाल Pixel Experience रोम में भी bug है जिसको अभी फिलहाल कि update में I think fix करा गया है इसमें आने वाली update में आपको fix मिल जाएगा ऐसे कुछ जादा इसमें दिक्कत है नहीं उसी के लावा application manager default वगएर आपको यहाँ पे मिल जाता है बैटरी मेनेजर देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप सब चीज़ देख सकते हूं बैटरी बैकप भी अच्छा खासा मिलता है lineage OS आपको बैटरी बैकप काफी अच्छा देता है लेकिन overclocked performance नहीं देता है और schedule भी कर सकते हो यहाँ पर आप dark mode को तो dark mode, dark theme आपको सब मिल जाता है उसमें भी कोई दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आती है night life, adaptive brightness, live display वगएरा सब आपको इसके अंदर मिल जाती है जो कि plus room का एक आपको फीचर मिलता है यह live display आपको पहले lineage oz में देखने को मलती थी जिसका kernel है तो उसी का आपको यहाँ पर फीचर मलता है जिसमें आप color adjustment और hue adjustment, color calibration, reading mode वगएरा आप यहाँ पर सब चीज सेट कर सकते हो अगर आपने सेट करने में कुछ गरबल कर दी तो आपको reset button भी मल जाता है जिससे आप आपस आके reset भी इसको कर पाओगे तो यह भी एक काफी अच्छा option है उसी किलावा android 10 का आपको style and display का option देखने को मिल जाता है जहां पर अलग-अलग तरीके से style में आप यहाँ पर font चूस कर सकते हो आइकन चूस कर सकते हो color और चूस कर सकते हो shape आपके icons के तो यह सारे option भी मिल जाते हैं उसी किलावा आपको यहाँ पर wallpaper भी select करने को मिलता है कुछ live wallpaper भी मिल जाते हैं जिनको आप use कर सकते हो pixel के wallpaper सब आपको यहाँ पर मिल जाते हैं जो कि एक plus room का feature है साही साथ यहां पर font size को आपको customize करने का बहुत सारा तरीके से दिया हुआ है feature जो कि आप वो pixel experience में simple में मिलता तो है लेकिन इतने सारे customization करने के लिए option नहीं मिलते हैं का मिलते हैं इसमें थोड़े जादा आपको मिल जाते हैं जिनको आप सही से आप फॉन को कस्टमाइज कर पाओगे उसके लावब display size यहां पर चोड़ा बड़ा और screen saver का भी option मिलता है उसके लावब lock screen display में भी आप कुछ setting कर सकते हो जैसे कि यहां पर message और art visual लगा सकते हो music visualizer साई साथ आपको always on display का भी option आपको मिल जाता है और इसके अंदर अच्छे से work भी कर रहा है आपको कुछ इस तरीके का always on display मिलेगा हाला कि कुछ extra customization नहीं लेकिन आपको always on display आपे देखने को मिल जाता है जो कि फिलहाल अच्छे से work कर रहा है बिना किसी दिक्कत के उसी किलावा sound vibration में आपको अलग-अलग तरीके के पूरे option मिल जाते हैं जिसमें vibration on call उसी किलावा do not disturb का भी option मिलता है live caption का option मिल जाता है यानि आपके में कोई वीडियो अगर आप जैसे YouTube में देखते हो नीचे caption लिखा हुआता है कभी-कभ तो उस तरीके से यहां पर अगर आप कुछ भी चीज़ देखोगे तो यहां पर आपके फोन के उपर caption दिखाएगा इसका option यहां पर मिल जाता है वह काफी अच्छा option है और फिलहाल सिर्फ English में ही work करता है लेकिन बच्छे से work करता है यह बात एक आपको नोट करनी होगी उसे के लाव फोन रिंग टोन और यहां पर अलगलग मीडिया साउंड को आप एड़स्ट कर सकते हो उसका भी option दिया हुआ है इस टोरेज में आपको यहां पर देखने को मिल जाता है लोकेशन फिंगर प्रिंट आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा आपको यहां पर पर देखने को मिल जाता है जिनको आप चेक आउट कर सकते हो अपने डीटा को कि किस टाइम के तक हुआ है तो यह भी आपको यहां पर पूरा मिल जाएगा गूगल प्रिफरेंस वगरा भी मिल जाता है अब यहां पर अगर हम आज है सिस्टम में तो यहां पर कुछ प्लस के एस्टा फीचर देखने को मिल जाता है जो कि प्क्सिल एक्ष्वेंस में पहले अमने कभी नहीं देखे थे तो यह फीचर क्या है तो जैसे हम चले अगर गैशर की उपर तो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा ओप्शन स्वाइब तो स्क्रीन शॉट का स्वाइब यहां पर फीचर रहता है अगर आपने MIUI भी यूज करी है तो उसमें भी आपको देखने को मिल जाता है इस फीचर में आप थरी फिंगर से अपर इसको यूज कर सकते हो अपर स्क्रीन अपर सकते है भी भी option दे दिया गया है उसे किलावा buttons वगेरा में screenshot airplane mode and call करने का और disable lock screen या आपको long lock screen पे torch on करने का सबको option मिल जाता है वेक device का है और control music playback वगेरा का option आपको इसके अंदर extra buttons पे मिलता है उसे किलावा status bar में आपको यहाँ पर option मिल जाता है जिसका option है network traffic monitor आप यहाँ पर देख सकते हो जिसको आप यहाँ पर enable कर सकते हो network monitor आप enable कर सकते हो खास बात यह है कि यह network monitor या redmi note 7 में जो pixel experience plus उसके अंदर नहीं देखने को मिलता है तो यह काफी अजीब सी चीज है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी system icons यहाँ पर enable कर सकते हो clock की projection आप left right कर सकते हो जिदर भी आपको रखनी हो notch मिलता है तो यह राइट left में रखो तो ज्यादा बैटर रहेगा क्योंकि icons वहाँ से गायब हो जाते हैं थोड़ी दिक्कत आ जाएगी AM PM और battery status bar circle आपको किस तरीके से रखना है उसका option और inside the icons का option मिलता है auto brightness toggle और brightness toggle वगेरा का option मिल जाता है quick pull down का यानि आप left से लोगे तो आपको किस चीज का चाहिए तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा अगर मैं यहाँ पर left से लोगा तो आपको directly यही देखने को मिलता है अगर मैं right से लेता हूं तो directly यह आपको देखने को मिल जाता है तो इस तरीके से आपको quick pull down का भी option मिलता है जिनको आप यहाँ पर enable कर सकते हो tiles visibility torch और यहाँ पर अगर हम आ जाए तो rose वगेरा आप यहाँ पर select तो करी सकते हो नीचे आपको यहाँ पर कुछ animation भी देखने को मलते हैं यानि flip style rotate animation जो कि आपको quick setting में देखने को मल जाएंगे जैसे कि यहाँ पर अगर आप कोई चीज on करते हो मानलू मैंने यहाँ पर on कर फ्लेश लाइट तो आप देखा होगे इस तरीके से rotate होगा और यह चीज़ आप यहाँ पर चेंज करके flip को rotate कर सकते हो जिसमें आप यह आपके लिए rotate होगा तो यह भी ऑप्शन एक अलग आपको देखने को यहाँ पर मल जाता है तो इस तरीके से rotate होता है तो यह option भी आप पबगी HD में नहीं देखने को मिलेंगा Simple जिसमें रहता है उसी में आप उसको Play कर सकते हो कोई सेटिंग वगएर तो आप यहां पे नहीं चेंज कर सकते कि परफेक्टली Google camera के लिए अपने हमारे telegram group को जॉइन करना होगा जिसका link मैंने आपको नीचे description में दिया है और अगर आपको इस file को भी flash करनी है तो इसका भी link मैंने आपको नीचे description में दिया है और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप उसके लिए भी telegram group को जॉइन कर सकते हो flash करना बहुत ही easy है Google Apps आपको flash नहीं करने है बस इतना है कि आपके phone के अंदर orange fox recovery होनी चाहिए उसमें जाके सब चीज वाइब कर दो इंटरनल स्टोरिस को चोड़के और इसकी pixel experience रोम की file को बस आपको flash कर देना है और आपके में यहां पर आ जाएगा pixel experience from और आप easily इसको enjoy कर सकते हो फिलाल तो इस वीडियो में रहता ही I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी तो please like share कर देना और मिलूंगा आपको यह कौनी वीडियो के साथ तब दक लिए take care bye bye